चलिए शुरू करते हैं उत्तराखंड टेस्ट सीरीज का भाग अठारह। इसमें भी हम देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, शूरगेन किस जनजाति का त्यौहार है? तो जो एक त्यौहार है शूरगेन, वो किस जनजाति का त्यौहार है? तो इन चारों में से सही आंसर है भोटिया। और भोटिया की उपजाति है जाड़, जो उत्तरकाशी में निवास करती है, उसका त्यौहार है शूरगेन। शूरगेन और इसके साथ एक और है लोहशर। अगला प्रश्न, राम क्षेत्र किसका प्राचीन नाम था? तो इनमें से किसे राम क्षेत्र भी कहा जाता था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अल्मोड़ा। अल्मोड़ा को राम क्षेत्र, राजपुर, आलमनगर इन नामों से जाना जाता है। अगला प्रश्न, नैनीपातल नामक स्थान कहाँ स्थित है? तो नैनीपातल जो नामक स्थान है वो कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पिथौरागढ़। और यह स्थान क्यों प्रसिद्ध है? तो यहाँ से हमें पांच ताम्र आकृतियाँ मिली हैं, जबकि हमें वनकोट पिथौरागढ़ से ही आठ ताम्र मानव आकृतियाँ मिली हैं, पर नैनीपातल से पाँच मिली हैं। अगला प्रश्न, बुनियाद किसकी रचना है? तो रचना है बुनियाद, ये किसकी रचना है? तो बुनियाद जो रचना है वह है मनोहर श्याम जोशी की। मनोहर श्याम जोशी की रचनाएं बार बार परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। बुनियाद मनोहर श्याम जोशी। अगला प्रश्न, पन्ना और अंगूर की बेटी किसकी रचना है? तो दो हैं, पन्ना और अंगूर की बेटी, तो ये हैं मशहूर साहित्यकार गोविंद बल्लभ पंत। अगला प्रश्न, कियोगाड़ और गिरथी किस नदी की सहायक नदियां हैं? तो कियोगाड़ और गिरथी जो हैं वो सहायक नदियां किस नदी की हैं? तो इसका सही आंसर है पश्चिमी धौली गंगा। पश्चिमी धौली गंगा जो अलकनंदा की सहायक नदी है और विष्णुप्रयाग में अलकनंदा में संगम बनाती है, उसकी सहायक नदियां हैं कियोगाड़ और गिरथी। अगला प्रश्न, राज्य में फल संरक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? तो जो राज्य में फल संरक्षण केंद्र है वो इन चारों में से कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रामगढ़। रामगढ़ में स्थित है राज्य फल संरक्षण केंद्र, जबकि मुक्तेश्वर में पशु चिकित्सालय का मक्का मुक्तेश्वर को कहते हैं। चौबटिया में अंग्रेजों के समय से एक प्रसिद्ध फलोद्यान था। अगला प्रश्न, हंसुला किस अंग में पहना जाता है? तो हंसुला एक आभूषण है और यह किस अंग में पहना जाता है? तो इसका सही आंसर है हंसुला गले में पहना पहना जाता है और बच्चों का आभूषण है हंसुला, महिलाएं भी इसको पहनती हैं। तारकेश्वर मंदिर किस जनपद में स्थित है? तो तारकेश्वर मंदिर है पौड़ी गढ़वाल में। अगला प्रश्न, जागेश्वर मंदिर समूह किस शैली में निर्मित है? तो मंदिर शैलियाँ भी प्रमुख हैं, तो जागेश्वर जो मंदिर समूह है अल्मोड़ा में वो किस शैली में निर्मित है? तो इसका सही आंसर है केदारनाथ शैली में। अगला प्रश्न, बक्सी प्राचीन नाम था, तो किस शहर का प्राचीन नाम बक्सी था? तो उत्तराखंड में शहरों के प्राचीन नाम भी नाम भी कई बार पूछे जाते हैं। तो बक्सी जो प्राचीन नाम था वो है नानकमत्ता का। नानकमत्ता है उधम सिंह नगर में। अगला प्रश्न, जखोली मेला कहाँ लगता है? तो जखोली मेला कहाँ लगता है? तो इन चारों में से जखोली मेला लगता है देहरादून में, जबकि जखोली नामक एक स्थान है, एक तहसील है रुद्रप्रयाग की।
अगला प्रश्न, बाड़ाहाट का थौल किस माह लगता है? तो जो मेला लगता है बाड़ाहाट का थौल वो किस माह लगता है? तो इसका आंसर यहीं से निकल जाएगा कि बाड़ाहाट का थौल किसे कहते हैं? तो इसे कहते हैं बा उत्तरकाशी के माघ मेले को कहते हैं बाड़ाहाट का थौल। तो माघ महीने में लगता है बाड़ाहाट का थौल। अगला प्रश्न, लड़ीधुरा मेला कहाँ लगता है? तो जो मेला है प्रमुख मेला लड़ीधुरा वो कहाँ लगता है? तो ये लगता है चंपावत के पमदा देवी देवालय में लगता है लड़ीधुरा मेला, जबकि देवीधुरा मेला भी चंपावती में लगता है। अगला प्रश्न, सरवर पीठ मेला कहाँ लगता है? तो सरवर पीठ जो मेला है ये लगता है गदरपुर उधम सिंह नगर में। अगला प्रश्न, नंदा देवी जैव मंडल सुरक्षित क्षेत्र की स्थापना कब हुई? तो नंदा देवी जैव मंडल सुरक्षित क्षेत्र जो विस्तृत है चमोली और पिथौरागढ़ में, इसकी स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई 1988 में, जबकि नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान जो उसकी स्थापना जो हुई है वो है उन्नीस सौ बयासी। अगला प्रश्न, थारुओं में विवाह तय होने की रस्म को कहते हैं। तो थारुओं में विवाह तय होने की रस्म को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पक्की पौड़ी। अगला प्रश्न, डोरियानी ग्लेशियर किस जनपद में स्थित है? तो हमारा जो ग्लेशियर है डोरियानी ग्लेशियर वो किस जनपद में स्थित है? तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा डोरियानी ग्लेशियर है उत्तरकाशी में। अगला प्रश्न, सर्वे ऑफ इंडिया देहरादून कब आया? तो सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय देहरादून कब आया? क्योंकि सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी सत्रह सौ सड़सठ में बंगाल में। तो ये कब देहरादून आया? तो ये आया द्वितीय विश्व युद्ध के समय 1942 में। अगला प्रश्न, गंगा स्वच्छता दिवस है, तो इनमें से कौन सा गंगा स्वच्छता दिवस के रूप में हम किस तिथि को मनाते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सत्रह दिसंबर। सत्रह दिसंबर को हम मनाते हैं गंगा स्वच्छता दिवस के रूप में। तो ये थे आज के प्रश्न।